Hello students, welcome to hello biology. आज की क्लास में हम पढ़ेंगे spermatogenesis के बारे में। स्पर्म अथवा मेल गैमीट्स के प्रोडक्शन को spermatogenesis कहते हैं। स्पर्म का प्रोडक्शन टेस्टीज में होता है, ये तो हम सब जानते हैं, पर कैसे, इसी बात पर हम गौर करेंगे। तो चलो शुरू करते हैं। टेस्टीज टेस्टीज के अंदर सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल में स्पर्मेटोगोनिया सेल्स होती हैं, जो कि इमेच्योर होती हैं और इनका न्यूक्लियस डिप्लॉयड होता है, मतलब कि क्रोमोसोम की संख्या 46 होती है। सबसे पहले क्या होता है, इनमें मल्टीप्लिकेशन होता है जिससे इनकी संख्या बढ़ जाती है और कुछ स्पर्मेटोगोनिया में ग्रोथ के साथ साथ मैच्योरेशन भी होता है। इस प्रकार की सेल्स को हम प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट्स कहते हैं। तो बच्चों, ये जो प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट्स हैं, इनमें आगे जाके meiosis सेल डिवीजन होता है। फर्स्ट meiosis के बाद प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट से एक प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट से दो सेल्स का निर्माण होता है, जिसे हम सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट्स कहते हैं। इनमें क्रोमोसोम की संख्या हाफ रह जाती है क्योंकि meiosis सेल डिवीजन हुआ है। अब इससे जो सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट्स बनी है, ये एंटर करती है meiosis सेकेंड में और इनसे चार सेल्स का निर्माण होता है, जिनमें भी क्रोमोसोम की संख्या हाफ ही होती है, यानी कि 23 होती है, यानी कि इसका जो न्यूक्लियस होता है वो हैप्लॉइड होता है। और सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट से के meiosis सेकेंड डिवीजन के बाद जो सेल्स बनती हैं उनको हम नाम देते हैं स्पर्मेटिड्स। याद रखिएगा स्पर्मेटिड्स। आगे जाके ये स्पर्मेटिड्स में ट्रांसफॉर्मेशन होता है, यानी कि ट्रांसफॉर्म्ड होती हैं और स्पर्मेटोजोआ या फिर स्पर्म्स बनते हैं। और इस ट्रांसफॉर्मेशन, इस पूरे ट्रांसफॉर्मेशन प्रोसेस को हम कहते हैं spermiogenesis. तो बच्चों, अब जो साधारण सा जो स्पर्मेटिड्स था उसका जो स्ट्रक्चर है वो पूरी तरीके से ट्रांसफॉर्म हो गया है और अब ये कुछ ऐसा दिखने लगा है जिसमें एक हेड है, मिडिल पीस है और एक टेल है। इस टेल का बड़ा ही उपयोग होता है जब ये एग को फर्टिलाइज करता है, यानी कि एग तक पहुंचने के लिए इस टेल का बड़ा ही महत्वपूर्ण योगदान रहता है। अब स्पर्म में ट्रांसफॉर्म होने के बाद ये अपना हेड जो है, यानी कि स्पर्म जो है वो अपना हेड सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल के अंदर ही एक और प्रकार की सेल होती है जिसे हम सर्टोली सेल्स कहते हैं, उसमें अपना हेड जो है वो इम्बेड करता है और फिर ये सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल से बाहर निकल जाता है और इस प्रक्रिया को हम कहते हैं स्पर्मिएशन। तो बच्चों तो बच्चों आज की क्लास में बस इतना ही। मिलते हैं आपसे अगली क्लास में, तब तक के लिए अलविदा। और अगर आपको ये क्लास पसंद आई हो, ये वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को subscribe करें, अपने दोस्तों के साथ share करें। मिलते हैं आपसे अगली क्लास में।